मुंबई दम दमागों के आरोपी दाओद इबराहिम के करीबी फारुक टकला को दुबई से किरिफ्तार कर मुंबई लाया गया टकला को मुंबई में टाटा कोर के सामने पेश किया जाएगा बता दे कि फारुक टकला 1993 में मुंबई में हुए बं दमागों के बाद ही देश से फरार हो गया था माराज सरकार ने इमर्जेंसी उनिस सप्चत्र निस सद्नानबे के दोरान मारे गए या फिर जेल गए लोगों के लिए फेंशन यूजना की गोशना किये राज के राजसों मंतरी चंदरगांज पाटिल ने विदान सवा में इसका ऐलान किया उन्होंने का इमर्जेंसी के दोरान लोगतंदर के रक्षा के लिए लड़े लोगों को राजसरकार ने सम्मानित करने की यूजना बनाई है अगर आप भी मनपा अस्पताल में इलाज के लिए जाते हैं और विमारी से संबनी डॉक्टर से मिलने के लिए पठकते रहते हैं तो जल्दी इस समस्या का निजात मिल सकता है केस पेपर लेने से पहले जर्नल फ्रिजेशन आपकी प्रार्रम जाज करेंगे और आप किस विभाग में इलाज के लिए जाना है जानकारी देगे डॉन रवी पुजारी से निर्देशक रेमो डिशुजा को दमकाने के आरोप में मंगलवार को फिल्म निर्माता सतेंदर त्यागी को गिरुफतार किया गया पता चला है कि त्यागी ने अपने एक दोस्त की लाइसेंसी रिवालवर से यह गोली खुदी चलवाई थी ताकि बाद में रेमो डिशुजा को फसाया जा सके जुनिया का सबसे लंबा रोपवे मुंबई में बनेगा इसके साथ ही एतिहासी गुफाओं वाले एलिफेंटा द्विप के लिए मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया से नौका का उप्योंब करने के दिन खतम हो सकते हैं आपको चाहिए तो प्लीज इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले लुंबई बाउन राजानी एक्सप्रेस ने एंसी बी ने बॉड़दरा रेलवे स्टेशन से ड्रक तसकरी के लिए नाइजेरियन को गिरुपतार किया जिसके पास से छे करोड से अधिकी मातरा म में नशीली फदार्त परामक किया गया है वोशन पाडिल पर करीब 56,000 करोड का खर्ज है जिसे खरिदने के लिए टाटा स्टील ने 35,000 करोड की बोली लगाई है टाटा स्टील खरिदने की रेस में सबसे आगे है आज अंतरराष्ट महिला दिवसे इस दिवस पर रेलवे ने एहम खदम उठाया है इतिहास रस्ति वे पहली बार किसी सथाबी एक्सप्रेस पर सभी महिला TTE की निवति की है मुंबई का माटूंगा रेलवे स्टेशन देश का पहला रेलवे स्टेशन बन गया है जो सिर्फ मैलाओं द्वारा चलाया जाता है इस रिकॉर्ड को लिमका बुक में दर्श किया गया है इस स्टेशन पर कुल 41 मैलाएं खारे रत है स्टारवजनिक शेत्र के भारते स्टेट बैंक SBI पर नकली नोटों से जुड़त दिशा निर्देश के उलंगन के मामले में पिज़व बैंक RBI ने 40 लाक रुपे का जुर्माना लगाया है नासिक से मुंबई तक 180 किलोमेटर लंबे मार्च पर निकले 25,000 किसान पुर्ण कर्ज माफी की है मांग अमिताब पच्चन ने अपने ट्वीट एकाउंट पर स्वच शक्ति और स्वच भारत थीम का एक वीडियो शेर किया है जिसमें देश की प्रकति में मैलाओं की भागितारी को दिखाया गया इतना ही नहीं अमिताब ने तीन तज़्वीरे भी ट्वीट पर सेर किये जिसमें उनके परिवार की मैलाएं शक्ति की जहलग दिख रही है शाखनो न्यूज चैनल दो मिनिट में बारा खबरें कैसा लगा पसंद आया लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें धन्यवाद मैं आपका एक्टर शिवकुमार वर्मा बुक्त की जोद आपक एको एकर खबरें करें लाइक करें लाइक कि आपका लाइक करें।